प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस प्यारे से YouTube channel topper galaxy पर। मैं हूं आपका बड़ा भैया अमित। तो आज के इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं class 12th Physics के अंतर्गत जो आपका चैप्टर है, चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है प्रत्यावर्ती धारा। तो आज के इस वीडियो पे हम लोग इस पूरे चैप्टर को अच्छे तरीके से समझने वाले हैं, समझ रहे हैं, यानी कि ये One Shot वीडियो आपका होने वाला है प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर से। इस चैप्टर में आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, कुछ डेरिवेशन हैं, उनको अच्छे तरीके से यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो अगर आपने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा या अगर पढ़ भी लिए हैं तब भी इस वीडियो को पूरा आपको देखना है, जिससे कि आने वाले टाइम पर जो भी आपका एग्जाम हो, चाहे आपका बोर्ड एग्जाम हो या अर्धवार्षिक वार्षिक जो भी हो, उसमें आपका बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है। शुरू करते हैं प्यारे से इस वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आपके सामने है, जिसमें कहा गया है कि दिष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर का उपयोग क्यों नहीं किया जाता। एक बहुत ही important question कह सकते हैं या बेसिक सा क्वेश्चन कह सकते हैं, एक नंबर के लिए बोर्ड एग्जाम में ये आता है। तो मेरे कहने का मतलब ये रहता है कि आप लोग जो भी स्टडी करें, चाहे आप किसी भी चैप्टर को पढ़ रहे हो, उसमें से चाहे एक नंबर का ही क्वेश्चन क्यों ना आए, लेकिन उसको भी मैं कराता हूं, ठीक है। एक नंबर उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हमारे लिए पांच नंबर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि physics जैसे सब्जेक्ट में आप जानते हैं एक एक नंबर बहुत ज़्यादा महत्व रखता है जब आपको पेपर देना होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हैं, थ्योरी है, आप इसको समझ लीजिए। यहाँ पर कह रहा है कि दिष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर का उपयोग नहीं किया जा सकता क्योंकि दिष्ट धारा से क्रोण में परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं हो सकता। आप समझ रहे हैं, दिष्ट धारा और एक होता है आपका प्रत्यावर्ती धारा। तो इनमें देखिए आप एसी डीसी करंट तो जानते होंगे ना, इसमें डीसी यानी कि डायरेक्ट करंट है। अब इसमें दिष्ट धारा में जो ट्रांसफार्मर होता है वो नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि कह रहा है कि इसमें पर, जो परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र होता है, जो कि आप जानते हैं क्रोण मतलब कि एक कुंडली लगाई जाती है। अगर आप कुंडली लगाएं, लगाएंगे और ये जो आपका दिष्ट धारा है इसको जब आप लोग फ्लो करेंगे उस कुंडली में, तो वहां पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होगा। इस रीजन से क्या होता है, इसमें दिष्ट धारा परिपथ में ट्रांसफार्मर नहीं लगा सकते हम लोग। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर आपके सामने है, देख सकते हैं ये एक न्यूमेरिकल है। तो चलिए इस न्यूमेरिकल को हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है आपका कि एक प्रत्यावर्ती धारा समीकरण आपके सामने क्या दिया गया है, प्रत्यावर्ती धारा समीकरण I बराबर आई आई बराबर फोर साइन ओमेगा, ओमेगा की जगह पर क्या है हंड्रेड है, पाई टी माइनस थीटा। एक समीकरण होता है आई बराबर I naught sine omega T. आपने इस चैप्टर को जब पढ़ा होगा तो आपका मिला होगा, इसी से हम लोग कंपेयर करेंगे अभी। तो प्रत्यावर्ती धारा समीकरण है ये। तो कह रहा है कि धारा का आपको ज्ञात करना है, क्या आवर्तकाल ज्ञात करना है, ठीक है ना, आवर्तकाल हमें इसमें ज्ञात करना है। चलिए ज्ञात करते हैं। सबसे पहले आप इसमें देखिए कि दिया क्या गया है हमारे सामने। भैया दिया गया है यहाँ पर एक समीकरण, यानी कि जो प्रत्यावर्ती धारा समीकरण है वो दिया गया है आई बराबर फोर साइन ब्रैकेट में है hundred pi T minus theta, इस प्रकार से दिया गया है, आप लोग देख रहे हैं। अब इसके लिए जो मैंने बताया कि हमारा प्रत्यावर्ती धारा जो समीकरण होता है उससे हम लोग करेंगे कंपेयर इसको। तो प्रत्यावर्ती धारा समीकरण आपका होता है आई बराबर आई बराबर आई नॉट. आई नॉट क्या है? ये धारा का शिखर मान होता है, ठीक है, धारा का शिखर मान होता है इसको बोलते हैं। और इसके बाद यहाँ पर आई नॉट के बाद साइन, और यहाँ पर लिखना है आपको ब्रैकेट में ओमेगा टी माइनस थीटा, ऐसे होता है। तो भाई साहब ये जो समीकरण है प्रत्यावर्ती धारा समीकरण, इस वाले समीकरण से आपको जो पहले वाला समीकरण दिया गया इसको करना है कंपेयर। तो इससे आप कंपेयर करने पर क्या चीज़ें फाइंड करेंगे, तो बोलेंगे भैया यहाँ से हमारा आई नॉट की जगह पर फोर है तो हमें मिल गया आई नॉट की वैल्यू। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए तुलना करने पर या कंपेयर करने पर, आप समझते हैं तुलना करने पर जब आप लोग कंपेयर करते हैं तो हमें मिलता है आई नॉट का वैल्यू कितना निकला, फोर आया है ना, फोर आ चुका है। ऐसे ही आप देख लीजिए यहाँ पर और भी चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या आ, रखा गया है एक आपके पास ओमेगा, ओमेगा की जगह पर क्या है सौ पाई है, ठीक है, टी सो टी आपका वैसे ही रहेगा। ओमेगा की जगह पर क्या है सौ पाई है। तो इससे आप तुलना कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हम लिखते हैं जैसे कि ओमेगा बराबर हमारा सौ पाई। और एक चीज़ और आपको ध्यान देना है, यहाँ पर कुछ फार्मूले लगते हैं। ओमेगा बराबर सौ पाई, ये कोणीय आवृत्ति होती है ओमेगा, ठीक है, सौ पाई यहाँ पर ये हो गया। अब ओमेगा बराबर क्या होता है बोलेंगे भैया ये तो इंपॉर्टेंट है, है ना, ओमेगा डब्लू मत कहिएगा, इसे ओमेगा आप ऐसे बनाते होंगे। ओमेगा बराबर होता है प्यारे दोस्तों two pi F, two pi F, ये होता है ओमेगा बराबर, एक सूत्र है ये, ठीक है ना, ये एक सूत्र है अलग से। तो ओमेगा बराबर अगर टू पाई एफ है तो भाई साहब ओमेगा की जगह पर क्या आप टू पाई एफ लिख सकते हैं? बोलेंगे हाँ भैया आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि ये दोनों बराबर हैं, समझ रहे हैं, बराबर है। तो आप चाहे तो इस प्रकार से इस वाले सूत्र को देखिए और एक प्रकार से लिख सकते हैं। इस वाले सूत्र को लिख सकते हैं आई बराबर आई नॉट साइन और ओमेगा की जगह पर लिख दीजिए two pi F T minus theta, बस। तो भाई साहब ओमेगा की जगह पर हमने टू पाई एफ कर दिया, वही चीज़ है। तो बस इसकी जगह पर पूरी वैल्यू की जगह पर सौ पाई है, तो बस कंपेयर कर लीजिए। तो हमें कंपेयर करने पर क्या मिला, बोलेंगे मिल गया टू पाई एफ बराबर हमें मिल गया सौ पाई, सौ पाई। समझ रहे हैं ना, बहुत ही यार इजी है, मैंने बस कंपेयर किया है, कुछ और नहीं किया है। अब जब कंपेयर कर लिए तो हमें क्या ज्ञात करना है, यहाँ पर बोलेंगे आवृत, आवर्तकाल ज्ञात करना है। तो आवर्तकाल ज्ञात करने के लिए सबसे पहले तो आवृत्ति चाहिए। आवृत्ति क्या है, फ्रिक्वेंसी एफ है आपकी। तो चलिए पहले आवृत्ति निकाल लेते हैं। अगर हमें एफ का मान ज्ञात करना है यहाँ पर तो क्या करेंगे, एफ बराबर सौ पाई इधर है और ये टू पाई इसके बट्टे में करा देंगे, बस सीधा सा टू पाई। तो ये कैंसिल हुआ, यहाँ पर बचा आपका पचास। एफ, एफ क्या है, ये आवृत्ति है। आवृत्ति का मात्रा क्या होता है, हर्ट्ज होता है, ठीक है, हर्ट्ज ऐसे, या एच जेड भी लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है ना।
तो स-, अ, 50 हर्ट्ज की आवृत्ति आ चुकी है। और ज्ञात करना है क्वेश्चन में कह रहा है आवर्तकाल, तो आवर्तकाल ज्ञात करने के लिए आगे देखिए और आपको क्या लिखना है, यहां पर लिखेंगे आप लोग, इसका सूत्र लगा दीजिए आप डायरेक्ट लिखेंगे आवर्तकाल बराबर, आवर्तकाल इसको कैपिटल टी से व्यक्त करते हैं, ठीक है ना, ऐसे आवर्तकाल बराबर होता है आपका ये एक बटे एफ के, किसके बराबर होता है भैया, एक बटे एफ के, ठीक है ना, एक बटे एफ। तो हमारे पास टी बराबर क्या निकल के आएगा, वन अपॉन एफ का मान, मान कितना है पचास, एक बटे पचास आ गया। जब एक बटे पचास आया तो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसको आप सौ बनाएंगे जब, तो ये आपका यहाँ पर, अ, कितना बनेगा, यहाँ पर देखिए अगर आप इसको हंड्रेड बनाते हैं या तो आप डायरेक्ट भाग करा दीजिए, तो पहले, अ, देखिए कितने बार जाएगा, जीरो लगाए है ना, पहली बार में जाएगा नहीं, पॉइंट लगाएंगे, फिर एक जीरो बढ़ाएंगे तो इसमें ये जीरो लगेगा, फिर इसके बाद, अ, सौ बन जाएगा तो पचास दूना सौ यानी कि दो, तो जीरो पॉइंट जीरो टू ये आ गया टी का मान आवर्तकाल। इसका मात्रक लिख दीजिए सेकेंड, ठीक है ना, सेकेंड। तो जीरो पॉइंट जीरो टू सेकेंड हमारा आ गया क्या, आवर्तकाल का वैल्यू। तो इस क्वेश्चन में प्यारे साथियों इतना ही ज्ञात करना था, आप लोग समझ गए होंगे। और अगर यहाँ पर कंफ्यूजन हुई हो तो समझ लीजिएगा ओमेगा बराबर आपका होता है टू पाई एफ के, और ये आपका ओमेगा की जगह पर टू पाई एफ कर देंगे यहाँ पर, तो ये समीकरण बनेगा। टी से टी को हटा दीजिए यहाँ पर और सौ, अ, पाई आपका आ गया टू पाई एफ की जगह पर। यही चीज़ हमने यहाँ पर किया है और इससे एफ यानी कि आवृत्ति हमने ज्ञात करी, तो आपका मान आपके पास आ गया यहाँ पर सौ पाई, और ये टू पाई इसके बटे में चला गया, इससे कैंसिल कराया, पचास हर्ट्ज की आवृत्ति आ गई यानी एफ का मान आ गया। और आवर्तकाल बराबर होता है टी बराबर एक बट्टे एफ, तो एफ का मान पचास है तो एक बट्टे पचास कर दिए, जिससे कि वैल्यू हमारी जीरो पॉइंट टू सेकेंड आ गई। यही है आपका आवर्तकाल, ठीक है ना। चलिए अगर समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं आया तो फिर से प्रयास कर लीजिएगा, वैसे इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इस चैप्टर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने आ चुका है प्यारे साथियों, जिसका आ, मतलब समझ लीजिए बोर्ड एग्जाम में आना एकदम तय है, और ये क्वेश्चन आता ही आता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धारा घनत्व एवं अनुगमन वेग में संबंध स्थापित कीजिए। तो हमें धारा घनत्व और अनुगमन वेग, जिसे बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, इन दोनों के बीच क्या संबंध होता है, क्या रिलेशन होता है, वो हमें ज्ञात करना। चलिए सबसे पहले एक बात आप लोग याद कर लीजिएगा कि धारा घनत्व होता क्या है आखिरकार। हम देखिए यहां पर निकाल रहे हैं धारा घनत्व और अनुगमन वेग के बीच संबंध, लेकिन किसी भी चीज के बीच संबंध निकालने के पहले हमें यह पता होना चाहिए कि आखिर वो चीजें हैं क्या, है ना। तो धारा घनत्व क्या होता है समझिए। किसी चालक में किसी बिंदु पर प्रति एकांक क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली धारा को उस बिंदु पर धारा घनत्व कहते हैं और इसे जे से प्रदर्शित करते हैं। समझ रहे हैं, धारा घनत्व को कैसे व्यक्त करते हैं, जे से।
ठीक है ना। मतलब कोई एक क्षेत्रफल है, एकांक क्षेत्रफल है, और उस क्षेत्रफल से अभिलंबवत गुजरने वाली, परपेंडिकुलर अभिलंबवत या लंबवत गुजरने वाली जितनी भी धारा होगी उसको हम बोलेंगे धारा घनत्व। इसको जे से व्यक्त करेंगे, ठीक है, ये परिभाषा है इसकी। इसके बाद लिखिए यहां पर इसका सूत्र कैसे देखिए बनेगा। यदि किसी चालक में प्रवाहित धारा आई है, अगर कोई आपके पास मान लीजिए ये पेन है, ये क्या है, एक चालक मान लेते हैं, चालक है, और इस चालक में आप कोई धारा प्रवाहित करें, यानी कि इसमें कोई करंट हम लोग दौड़ाएं, तो अगर उसका मान आई है, चालक के अनुपृष्ठ काट का, अगर ये चालक है जिसका क्षेत्रफल हम मान लेते हैं कि अगर ए है, तो ए पर समान रूप से अगर धारा वितरित है, तब हमारा धारा घनत्व जो कि जे बराबर होता है आई अपॉन ए, यानी कि जे क्या है, धारा घनत्व है, और आई आपकी धारा है, और ए आपका क्या है, उस चालक का क्षेत्रफल है, ठीक है। तो ये सूत्र हमारा इसका बन जाता है। अब इसके बाद चलिए नेक्स्ट देखिए, यहां पर आपको क्या करना है, धारा घनत्व इस इस सूत्र को लिखने के बाद लिखना है, माना किसी चालक या किसी धातु में किसी स्थान पर, अब यहां से ये मान रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, माना किसी धातु में किसी स्थान से टी सेकेंड में मुक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा ले जाया जाने वाला कुल आवेश क्यू है, तब यहां पर धारा बराबर आपका होता है क्यू अपॉन टी। ये फार्मूला है, ये सूत्र है, और इस सूत्र को आप चैप्टर नंबर वन में पढ़े होंगे, ठीक है ना, है आप पढ़े नहीं है, ये आपका मिस्टेक है, इसको पढ़ लीजिएगा। आई बराबर होता है क्यू अपॉन टी, यानी धारा बराबर होता है आवेश बटे समय, ठीक है ना। तो ये आपका इससे बना फर्स्ट इक्वेशन, यानी समीकरण नंबर एक। अब आप समझ रहे हैं, इसके बाद लिखना है टी सेकंड, यानी कि कुछ टाइम भी लग रहा होगा, ये जब प्रोसेस जो भी हो रहा है, हम लोग करंट फ्लो कर रहे हैं जिससे आवेश उत्पन्न हो रहा है, हो रहा है, जो भी चीज़ें हो रही हैं, आप समझते हैं इसमें कुछ टाइम लग रहा होगा। तो हम मान लेते हैं कि टी सेकंड में तार के क्षेत्रफल, ये जो तार है, तार के क्षेत्रफल में से गुजरने वाले कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होगी वो हो जाएगी N A V D T, ठीक है ना, N A V D T. ये वी डी क्या है, बोलेंगे यही तो है अनुगमन वेग, जो समय लग रहा है उसमें इलेक्ट्रॉनों को गुजरने में जो उस क्षेत्रफल से, ए आपका क्या है, ये तार का क्षेत्रफल है, एन क्या है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, टी क्या है, वो टाइम है, वी डी क्या है, ये अनुगमन वेग है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा, इस प्रकार से निकल के आया इलेक्ट्रॉनों की संख्या। आप लिखेंगे इसके बाद तार से या टी सेकेंड में तार के क्षेत्रफल से गुजरने वाला कुल आवेश कितना होगा, तो आवेश बराबर हो जाएगा क्यू बराबर N E A V D T, कितना बनेगा, N E A V D T. अब इसके बाद देखिए आगे आप लोग यहां पर कुछ और प्रोसेस हैं जो कि कर सकते हैं। देखिए क्या करना है, इसके बाद थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
क्यू का मान कितना आया, क्यू बराबर हमारे पास आ चुका है N E A V D T, इतना निकल के आया, आप लोग देखें, है ना, क्यू बराबर इतना निकल के आया। अब आपके पास अगर देखें तो आई बराबर क्यू अपान टी है, तो देखिएगा फिर हम लोग यहाँ पर आई का मान ज्ञात करते हैं, तो आई बराबर आप निक, निकाल सकते हैं, क्यू की जगह पर ये पूरी वैल्यू है, यहाँ पर रख दीजिए N E A V D T, इतना रखें, बटे में टी है, टी से टी कैंसिल हो गया, आई बराबर कितना बचा N E A V D, N E A V D ये बच गया आई बराबर। अब यहाँ पर आइए, आपको वी डी और यहाँ पर जे के बीच संबंध है, यानी कि धारा घनत्व और अनुगमन वेग जो वी डी है, इन दोनों के बीच रिलेशन ज्ञात करना। तो इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, बोलेंगे भैया यहाँ पर हम रख सकते हैं जे बराबर यहाँ पर आई है तो आई का मान कितना है N E A V D, और अपान में कितना है ए है, तो ए रख दीजिए, तो ए से ए कैंसिल हुआ, जे बराबर आपका आ गया एन ई वी डी। ये आपका धारा घनत्व और अनुगमन वेग में संबंध आ गया। इस प्रकार से इन सूत्रों को ज्ञात करना होता है, ज़्यादा यहाँ पर कुछ कठिन है नहीं, बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा थ्योरी को याद कर लेना है आपको, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन भी आपका यहाँ से समाप्त होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने देख सकते हैं दिया गया है, धारावाही परिनालिका, कोई धारावाही लंबी परिनालिका है, इसके स्वप्रेरकत्व का सूत्र स्थापित कीजिए। किसका भैया, स्वप्रेरकत्व का। चलिए स्वप्रेरकत्व को हम लोग एल से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। इसका मात्रक आपका हेनरी होता है। स्वप्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है, हेनरी होता है। लिख लीजिए यहां पर, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, हेनरी। तो इसमें भी आपको थ्योरी थोड़ा सा लिखना, क्या माना एक लंबी वायु क्रोण परिनालिका की लंबाई क्या है आपकी, स्मॉल एल है, ठीक है ना, तथा परिक्षेत्र परिच्छेद का क्षेत्रफल आपका कैपिटल ए है। परिनालिका में कुल फेरों की संख्या यहाँ पर क्या है, कैपिटल एन है, और उसमें प्रेरित धारा आपकी आई है। हमने मान लिया कि हमारे पास कोई वायु क्रोण परिनालिका है जिसकी लंबाई हमारे पास क्या, परिनालिका आप जानते हैं कैसी होती है, कुंडली के तौर पर इस प्रकार से तारों को लपेट करके बनाया जाता है, ठीक है ना। तो कुंडली के तौर पर होती है, जिसकी लंबाई हमने मान लिया कि स्मॉल एल है और उसका एरिया हमने मान लिया ए है, कैपिटल ए है, और परिनालिका में फेरों की कुल संख्या कितनी है, मतलब जो तार लपेटे गए हैं, फेरे लपेटे गए हैं, उसकी हम संख्या मान लेते हैं कैपिटल एन है, और उसमें जो धारा प्रवाहित कर रहे हैं वो क्या है आपकी आई है। तब आपका यहाँ पर देखिए परिनालिका के भीतर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र कितना होगा, ये सूत्र है यहाँ पर, ठीक है ना। ये सब चीजें हम ज्ञात करने के बाद मानते हैं कि परिनालिका के भीतर जो चुंबकीय क्षेत्र है इसको हम बी से व्यक्त करेंगे, है ना, बी से, mu naught N I upon L, ठीक है, जहां म्यू नॉट क्या है, निर्वात की चुंबकशीलता है। क्या है, निर्वात की चुंबकशीलता। देखिए जो आपके कुछ ऐसे साइन हैं, जो चिन्ह है जो आते जा रहे हैं, उनको मैं सामने आपके बताता जा रहा हूं, तो कंफ्यूज मत होना, ये सूत्र है, ठीक है ना।
कुंडली के प्रत्येक फेरे से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, जो कि मैंने बताया फाई से इसको व्यक्त करेंगे, तो फाई बराबर आपका एक सूत्र होता है भैया वी ए। क्या होता है फाई बराबर बी ए। बी का मान आपके पास दिया गया है, ए आपके पास पहले से है, है ना, सूत्र में। तो बी की वैल्यू चलिए उठाते हैं यहाँ पर mu naught N I upon L, ये उठा लिए और इंटू में ए है तो इंटू ए कर दिए। इतना समझ में आया ना। इसके बाद देखिए क्या करना है, थ्योरी है यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा, इसलिए मैंने पहले से लिख के रखा है ना, वरना मैं आपको सामने भी समझा सकता था, क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा खास उतना है नहीं, सिर्फ आप आसानी से समझ सकते हैं। लिखेंगे अतः परिनालिका के सभी फेरों से बद्ध कुल चुंबकीय फ्लक्स जो होता है वो एन फाई होता है। एन का गुणा क्यों कराए, क्योंकि यहाँ पर फेरे आ गए आपके। जब फेरों की बात हो रही है तो आपको यहाँ पर एन लेना पड़ेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा था कि परिनालिका में फेरों की संख्या आपकी क्या थी, कैपिटल एन थी। बस एन का गुणा करा दिए, फाई आपके पास ये पूरा वैल्यू है, फाई बराबर क्या है यहाँ पर mu naught N I A upon L, ठीक है ना। तो यहाँ पर फाई एन आई है ना, तो फाई की जगह पर ये वैल्यू रख दिए, तो एन गुणे यह बन गया पूरा आपका mu naught N I A upon L, ये वैल्यू, ठीक है ना। अब जब ये बन गया तो यहां से क्या बन गया, एन ये वाला और ये वाला एन दोनों यहां पर स्क्वायर बन गए, है ना, mu naught N square I A upon L ये बना। इसके बाद लिखेंगे परंतु परिनालिका के सभी फेरों से बद्ध कुल चुंबकीय फ्लक्स एन फाई बराबर एल आई होता है। अब यही एल जो है यही है आपका स्वप्रेरकत्व, तो इसी से आपका एल का मान अगर निकाल लेंगे तो ये जो क्वेश्चन पूछ रहा था स्वप्रेरकत्व का सूत्र ज्ञात करना है वही आपका निकल के आएगा। एल ही आपका क्या है, स्वप्रेरकत्व है। तो चलिए एल को अलग करेंगे तो आई क्या है होगा, आई आपका एन फाई के बट्टे में आ जाएगा, तो एन फाई बराबर ये पूरा वैल्यू है और आई आपको इसके बट्टे में कर देना है। जब इस इतना करेंगे तो एल बराबर बनेगा एन फाई अपान आई, इतना बन गया। एन फाई का वैल्यू कितना है, ये पूरा वैल्यू रखा है एन फाई का, और बट्टे में आई है तो बट्टे में जब आई रखेंगे तो आई आपका इसके कहाँ पर जाएगा, बटे में जाएगा, तो आई से ऊपर वाला आई कैंसिल हो गया इस प्रकार से रखने पर, बचा कितना, एल बराबर बच गया mu naught N square A upon L, और इसका मात्रक लिख दिए हेनरी, जो कि है स्वप्रेरकत्व। इतना ही आपको ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो पूरा कंप्लीट ये सूत्र आपका यहां से आ चुका है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपके पास यहां पर आता है जिसको बोलते हैं बायो सावर्ट नियम ज्ञात करिए। चलिए बायो सावर्ट का नियम, तो इसको ज्ञात करने के पहले ये चित्र समझ लीजिए। छोटा सा चित्र है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, पूरा तीन नंबर के लिए बोर्ड एग्जाम में ये आता है, ठीक है ना। यानी कि ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा कि आप सोचे पाँच नंबर में ये आ सकता है, तो पाँच नंबर में ये अकेले नहीं आएगा, यूपी बोर्ड की बात करें तो ये आपका तीन नंबर में आता है। तो बायो सावर्ट नियम सूत्र का निगमन करना है। देखिए आपके पास ये एक पूरा एक चालक तार है जो कि ये क्या है, यक्स वाई है, ठीक है ना। यक्स वाई क्या है, एक चालक तार है। इस चालक तार में आपकी आई धारा प्रवाहित है, ये आपको दिख रहा है ना, ये एरो आई आई इधर से इधर की ओर, ठीक है ना। और इसमें हम लोग कोई एक अल्पांश मान लेते हैं, जैसे छोटा सा पार्ट, पूरे तार में से कोई छोटा पार्ट, जैसे ए से बी तक का, है ना, अल्पांश, इसको हम लोग डी डी एल से व्यक्त कर दिए। और इससे आपको पी बिंदु पर यानी कि अल्पांश से कोई बिंदु P मान लेना जिसकी दूरी क्या होगी, स्मॉल आर होगी। कोई बिंदु P मानना है और इस पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ये आपका होता है बायो सावर्ट का नियम। तो इतना चीज यहाँ पर आपको बस यही लिख देना है। यहाँ पर लिखना माना एक्स वाई एक चालक तार है जिसमें विद्युत धारा आई प्रवाहित हो रही है, जो कि मैंने अभी आपको बताया, और इस चालक के एक अति अल्प, अति अल्प मतलब अल्पांश जो मैंने बताया ए बी है ना, अति अल्प अवयव डीएल है जिसकी लंबाई हमने डीएल मान लिया पहले से ए बी की, है ना। इस अल्पांश के कारण बिंदु P पर, यही जो अल्पांश है छोटा पार्ट है, इसके कारण बिंदु जो P है इस पर हमें निकालना है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जिसे हम डीबी से व्यक्त करेंगे, ठीक है ना। बस यही आपको ज्ञात करना होता है। चलिए तो इसमें एक एक पॉइंट को समझना है, चार से तीन से चार पॉइंट जो हैं, इन्हीं पॉइंट को मिला करके पूरा आपका सूत्र बन जाता है। देखिएगा फर्स्ट नंबर कह रहा है चालक में प्रवाहित धारा, जो चालक में आपकी धारा प्रवाहित हो रही है आई, ये किसके अनुक्रमानुपाती होती है, तो आपका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के, जो इसकी हम लोग तीव्रता निकाल रहे हैं, इसमें जो धारा प्रवाहित है चालक में उस वो आपकी इसके अनुक्रमानुपाती है, तो डी वी अनुक्रमानुपाती आई, ये फर्स्ट इक्वेशन बन रहा है। इसी प्रकार से सेकंड नंबर देखिए, तो सेकंड नंबर कह रहा है जो चालक है, चालक के अल्पांश की जो लंबाई है ये क्या है, डीएल के अनुक्रमानुपाती होती है। डीएल यानी अल्पांश के अनुक्रमानुपाती, तो डीबी अनुक्रमानुपाती डीएल। ऐसे ही बिंदु P से मिलाने वाली रेखा, जो बिंदु P से ये अल्पांश तक एक रेखा आ रही है, इसको मिला रही है, वो कह रहा है कि यहाँ पर चालक सॉरी बिंदु P से मिलाने वाली रेखा के बीच बनने वाले कोण की ज्या जो साइन है इसके अनुक्रमानुपाती, तो डीबी अनुक्रमानुपाती साइन थीटा। अब चौथा पॉइंट है आपके पास, चुंबकीय क्षेत्र बिंदु P की अल्पांश से दूरी जो R है इसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, तो बस डीबी यहाँ पर हो गया व्युत्क्रमानुपाती आया है, इसलिए आपको एक के बटे में आर स्क्वायर कर देना, और आर मतलब आर का वर्ग है ना, व्युत्क्रमानुपाती है इसलिए एक बटे आर स्क्वायर हो गया। ये आपके चार पॉइंट टोटल बने हैं। कितने पॉइंट बने हैं टोटल? चार पॉइंट। अब इन चारों समीकरणों को आपको मिला देना है। देखिएगा यहां पर लिखेंगे चारों समीकरणों को आपको मिलाना है, चारों समीकरणों को मिलाने पर देखिएगा मिलाने पर क्या बनता है। जब चारों को मिलाएंगे तो डीबी हो गया आपके पास पहले से। अब यहां पर ये आई क्या है, आई भी यहां पर अनुक्रमानुपाती है, डीएल भी क्या है, अनुक्रमानुपाती है। थर्ड नंबर में साइन थीटा क्या है, ये भी अनुक्रमानुपाती है। फोर्थ नंबर में आ, जो आपका आर है, आर स्क्वायर यानी कि दूरी का जो वर्ग है वो आपका मान पाती है। तो ये आपका बटे में पहुंच जाएगा, यानी आर स्क्वायर नीचे पहुंच गया। ये आपका चारों को मिलाने पर बना है। अब अगर आप इसको हटाएंगे यहाँ पर तो डी बी बराबर बनेगा आपका, यानी कि आप इस चिन्ह को हटाएंगे तो डी बी इक्वल कर देंगे mu naught upon four pi यहाँ पर कर दीजिएगा, जिसका कि आपका मान होता है टेन के पावर माइनस सेवन, ठीक है। ऐसे ये ये आपका सूत्र होता है बायो सावर्ट का नियम। इतना आपको बस ज्ञात करना है। तो थ्योरी अगर आप समझ गए तो ये आप लोग चारों को मिलाकर यहाँ पर लिख सकते हैं आसानी से, ठीक है ना। चलिए इतना क्लियर है आपका। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है आपके पास एक, जो कि कह रहा है व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत बताइए। देखिएगा व्हीट स्टोन सेतु का सिद्धांत क्या होता है, इसमें बहुत ही आसान है। इसमें सिर्फ आपको देखना क्या है, यहाँ पर इस चित्र को देखना है। ये चित्र आपको दिख रहा है ना, ये जो डायग्राम है यही इंपॉर्टेंट है आपका पूरा अच्छे तरीके से। तो चलिए इसको समझ लीजिए, फिर हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आपको लिखना है चित्र के अनुसार चार प्रतिरोधों जो इसमें प्रतिरोध हैं, है ना, जैसे कि पी क्यू आर एस चार प्रतिरोध है, इसको चतुर्भुज ए बी सी डी की चार भुजाओं में जोड़े हैं, है ना, या जोड़े जाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं पी आपका ये हो गया, क्यू ये हो गया, रेड रेड जो दिख रहे हैं, है ना, पी क्यू आर एस, ये चार प्रतिरोध हैं, इनके चार चतुर्भुज ए बी सी डी चारों भुजाओं पर ये जोड़े गए हैं, है ना। इसमें करा विकर्ण बी डी, ये विकर्ण दिख रहा है ना बी से डी तक, ये विकर्ण बी डी है। विकर्ण बी डी में धारा मापी तथा विकर्ण ए सी में एक सेल लगा है। विकर्ण बी डी है जिसमें जी यानी कि गैल्वेनोमीटर धारा मापी लगा है, और ए से सी के बीच में क्या है, एक सेल लगा है जो कि आपको दिख रहा है प्लस माइनस, ठीक है ना, ए से सी। तो दोनों विकर्णों में अलग अलग ये चीजें जुड़ी गई हैं। और संतुलन की अवस्था में प्रतिरोधों में बहने वाली धाराएं यहाँ पर ज्ञात करना है किरचॉफ के नियम से। चलिए किरचॉफ का नियम क्या कहता है, इसमें देखिए किरचॉफ के दो नियम हैं, हमने दो नियम आपको पढ़ाए हैं, पहला नियम भी पढ़ाया और दूसरा नियम। पहला नियम क्या था कि जो संधि की ओर आने वाली जो धाराएं होती हैं उनका योग हम लोग धनात्मक लेते हैं, और संधि से दूर जाने वाली जो धाराएं होती हैं उनको हम नेगेटिव यानी कि ऋणात्मक लेते हैं। ऐसे ही सेकंड नियम भी हमने देखा है ना। तो चलिए जानते हैं किरचॉफ के प्रथम नियम से हम लोग, और दूसरे नियम से भी आपको लगाना है, दोनों नियमों को लगाना है। देखिए यहाँ पर पहले परिपथ की बात करेंगे, बंद परिपथ यहाँ पर दो मिल रहे हैं आपको, है ना, ए बी डी ए, और इसी प्रकार से इसमें आएंगे दूसरे वाले में तो बी सी डी बी, दो यहाँ पर बॉक्स बन रहे हैं। तो किरचॉफ के पहले नियम से यहाँ पर परिपथ पहले वाले में देखते हैं, परिपथ, परिपथ A sorry A B A B D A D A, ये पहला बन रहा है। तो जब पहले में अगर आप देखेंगे तो आपका किरचॉफ का दूसरा जो नियम है वो ये कहता है कि जो इसमें संगत प्रतिरोध और संगत धाराएं हैं उनका जो गुणनफल होता है वो आपको ऐसे लेना है कि जो धारा की दिशा है, अगर धारा की दिशा में पड़ रहा है वो चीज़ तो आप धनात्मक, और धारा की विपरीत दिशा में जब पड़ेगा तो नेगेटिव लेना है। और एक चीज़ यहाँ पर आपको इनका जो योग होता है वो उसके विद्युत वाहक बल के बराबर होता है, विद्युत वाहक बल के योग के बराबर होता है, ये भी कह सकते हैं, ठीक है ना। तो जब इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर धारा और संगत प्रतिरोध क्या है, I one और पी पड़ रहा है, तो यहाँ पर लिख देंगे I one P, और यहाँ पर इस इधर से चलना है, ए से बी है ना, ए से बी फिर डी, तो ए से बी की ओर चले फिर डी की ओर आए, फिर डी के बाद यहाँ पर ए की ओर, यहाँ पर डी से ए है ना, तो डी से फिर ए की ओर गए, लेकिन धारा यहाँ पर जो आई टू है ये आपकी एरो इधर की ओर जा रहा है और हमें जाना किधर है, डी से ए की ओर जाना है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, माइनस चिन्ह लग जाएगा क्योंकि विपरीत पड़ गया। तो आई टू और आर, धारा और संगत प्रतिरोध क्या है, आई टू आर, यहाँ पर कैपिटल ही आप लोग ले लीजिए, I two R equal to यहाँ पर विद्युत वाहक बल इसका शून्य है, शून्य कर दिए। तो इससे आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर क्या बन रहा है, ये बन रहा है I one P बराबर, इसको आप उठा के उधर ले जाइए, पक्षांतर कर दीजिए, तो ये हो गया हमारा आई टू आर, ये आपका फर्स्ट इक्वेशन मान सकते हैं, ठीक है ना। तो पहला समीकरण बन गया। ऐसे ही आप लोग दूसरे परिपथ में आ जाइए, परिपथ आपका बी सी डी बी में, तो लिखेंगे यहाँ पर परिपथ बी सी डी बी, तो बी से सी की ओर जाएंगे, बी सी, तो बी से सी की ओर जाने पर I one Q पड़ रहा है, ठीक है ना, धारा और संगत प्रतिरोध उसका क्या है, I one Q. अब यहां पर आइए, सी से फिर क्या है, डी है, तो सी से डी की ओर, फिर से धारा आपकी यहां पर इधर की ओर जा रही है और हम सी से डी की ओर आ रहे हैं, तो नेगेटिव होगा क्योंकि फिर से विपरीत हो गया। तो धारा और संगत प्रतिरोध क्या है, यस प्रतिरोध है, और धारा क्या है, आई टू है, तो यहाँ पर लिखेंगे आई टू यस, और इसका विद्युत वाहक बल क्या है, ये भी जीरो है, ठीक है ना, है क्या है, जीरो है। तो यहाँ पर भी आपका क्या बनेगा, I one Q equal to, ये भी आपको उधर पक्षांतर कर देना है, आई टू यस, इसको मान लेंगे हम लोग समीकरण नंबर दो। दो इक्वेशन हमारे पास फर्स्ट और दो आ गए, सेकंड है ना, फर्स्ट और सेकंड दो इक्वेशन हमारे पास आ चुके हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर लिख देना है समीकरण एक में, एक में समीकरण एक में समीकरण दो का, दो का क्या करना है, भाग दे देना है, भाग करा देना है, भाग देने पर इतना लिख दीजिए। तो समीकरण एक में दो का भाग करा दीजिए। पहला समीकरण क्या है, I one P upon, ये क्या है दूसरा वाला, I one Q equal to क्या है इधर, I two P, sorry R है यहाँ पर, है ना, आर है, तो आर बटे में क्या है, I two S, I two S, I two से आई टू, I one से I one, बचा क्या, पी बटे क्यू बराबर आर बटे यस, यही बच रहा ना, यही आपका होता है व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत। ये पी क्यू आर एस क्या है, ये आपके प्रतिरोध होते हैं, ठीक है ना। तो इतना आपको इस क्वेश्चन में करना है, यही आपका कंप्लीट आंसर हो जाता है, ठीक है, इतना तो कर लेंगे ना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें कह रहा है कि सेल के आंतरिक प्रतिरोध से आप क्या समझते हैं, सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है।
तो देखिएगा इसका थ्योरी है, थ्योरी समझ लीजिए कि जब किसी सेल की प्लेटों को तार द्वारा जोड़ देते हैं तो तार में विद्युत धारा सेल के धन प्लेट से ऋण प्लेट की ओर बहती है, है ना, तथा सेल के जो भीतर होता है उसके घोल में ऋण प्लेट से धन प्लेट की ओर बहती है। यानी कि जो बाहर है उसकी दिशा दूसरी है और अंदर क्या है, सेल के अंदर जो है धारा की दिशा दूसरी हो जाती है, अलग अलग है, है ना। तो इस प्रकार सेल की दोनों प्लेटों के बीच सेल के भीतर विद्युत धारा के प्रवाह में घोल द्वारा, घोल में जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है उसके मार्ग में जो बाधा उत्पन्न हो रही है, जो रुकावट आ रही है, वही होता है सेल का आंतरिक प्रतिरोध, और इसको स्मॉल are से व्यक्त करते हैं। वैसे तो आप जानते होंगे ना, जो हमारा रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, वो क्या होता है, धारा के मार्ग में जो रुकावट डाल दे, है ना। कोई भी तार है आपका, अगर इसमें धारा प्रवाहित कर रहे हैं और इसके मार्ग में अगर रुकावट डाल रहा है कोई, तो उसको बोलते हैं हम लोग प्रतिरोध। तो अगर बाहर प्रतिरोध हो रहा, मतलब बाहर अगर रुकावट हो रही है तो वो आपका जो है क्या होता है, सिंपल सा प्रतिरोध बोलेंगे। और अगर इसी ये सेल होता और इसी के अंदर वो सारी चीज़ें होती, बाधा उत्पन्न होती धारा के मार्ग में, उसको हम बोलते थे आंतरिक प्रतिरोध या अंदर का प्रतिरोध, उसको बोलते हैं आंतरिक प्रतिरोध को स्मॉल are से व्यक्त कर देते हैं। ये होता है आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आवेश की गतिशीलता से आप क्या समझते हैं? आवेश की गतिशीलता देखिएगा, किसी आवेश वाहक के, जैसे कि आवेश वाहक क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, है ना, इलेक्ट्रॉन। तो किसी आवेश वाहक के अनुगमन वेग वीडी तथा आरोपित वैद्युत क्षेत्र ई के अनुपात को उस आवेश वाहक की गतिशीलता कहते हैं और इसे म्यू से व्यक्त करते हैं या प्रदर्शित करते हैं। तो म्यू बराबर VD upon E, VD अनुगमन वेग है, ई क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता या वैद्युत क्षेत्र, ठीक है ना। तो ये सूत्र बनता है। धातु में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग अगर वीडी ज्ञात करना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर VD equal to capital E small E tau upon M, जहां टाउ क्या है, श्रांति काल। एक क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको कराऊंगा क्योंकि इस वीडियो में नहीं करा पाया, लेकिन वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसको हम बोलते हैं ओम का नियम। ओम का नियम सिंपल सा नहीं, आपने सिंपल सा नियम तो पढ़ा होगा, लेकिन हमें श्रांति काल या अनुगमन वेग के आधार पर आपको ओम का नियम सिद्ध करना है, प्रूफ करना है। वो क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भी है वो, ठीक है, तो उसको हम लोग करेंगे। इसके बाद एक क्वेश्चन और है आपका, जिसका आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, दो समांतर। ये यार क्वेश्चन भाई साहब टिक कर लो, ये आपका क्वेश्चन जो है ना वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर एक बार आता है क्वेश्चन भाई साहब, इसको जरूर तैयार कर लेना। दो समांतर धारावाही चालकों के बीच कार्य करने वाले बल के लिए सूत्र निकालिए। चलिए, तो यहाँ पर आपके पास दो चालक हैं, ए बी सी डी, दोनों क्या है, समांतर हैं। समांतर धारावाही मतलब इन दोनों में धाराएं I one और आई टू समान रूप से प्रवाहित, दोनों के बीच की दूरी क्या है, स्मॉल डी है। तो माना हमने यहाँ पर लिखा कि माना ए बी और सी डी दो समांतर चालक तार हैं जो एक दूसरे से क्या है, डी दूरी पर स्थित हैं, एक दूसरे क्या है, स्मॉल डी दूरी पर रखे गए हैं, स्थित हैं। इसके बाद यदि तार ए बी पर I one धारा प्रवाहित करें, जो पहला वाला तार है इसमें क्या है, I one धारा प्रवाहित करें, तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये आपको डॉट डॉट पॉइंट दिख रहा है ना यहाँ पर, अगर इसमें I one धारा प्रवाहित करते हैं तो इसमें चारों तरफ हमारा क्या होता है, एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ऐसे अगर दूसरे में भी प्रवाहित करेंगे तो इसमें भी उत्पन्न होगा, लेकिन एक में प्रवाहित करना है, एक में, ठीक है। तो इसके बाद देखिए क्या होता है, जब ये सब चीजें करते हैं हम लोग, इतना समझ गए ना, चालक ए बी से डी दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जब आपका पहले वाले चालक में I one धारा प्रवाहित करते हैं तो इसमें ये चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, और इससे डी दूरी पर जो कि आपका यहाँ पर दूसरा वाला चालक स्थित है, इससे डी दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है, बी बराबर mu naught upon two pi two I one upon small D. इसको मान लेंगे समीकरण एक, और ये क्या है, सूत्र है, ये सूत्र आपको पहले बताया गया है, ठीक है ना, मतलब डायरेक्ट ये सूत्र है, हमने यहाँ पर रख दिया है, इसका डेरिवेशन अलग है। तो ये आपका निकल के आता है। इसी प्रकार से दूसरे वाले चालक के लिए देख लीजिए, दूसरे चालक तार सी डी में आई टू धारा प्रवाहित हो रही है। अब यहाँ पर क्या है, आई टू धारा दूसरे चालक में प्रवाहित हो रही है। तो जब दूसरे चालक तार में आई टू धारा प्रवाहित हो रही है तो यहाँ पर क्या लिखना है, आगे लिखना है अतः चालक सी डी के एल लंबाई पर लगने वाला बल। इस चालक तार जो आई दूसरा वाला है सी डी, इस पर जब हम लोग आई टू धारा प्रवाहित करते हैं तो यहाँ पर क्या है, इसकी एल लंबाई पर जो लगने वाला बल है वो होता है एफ बराबर I two L V sine ninety. यहाँ पर क्या है ना, जो बल होगा ना चालक तार के वो लंबवत लगेगा, इसलिए यहाँ पर थीटा का मान नब्बे डिग्री हो जाता है। तो ये आपका ये दूसरा सूत्र है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बी भी बीच में आया है, है ना, एफ बराबर क्या है, क्योंकि भाई साहब हमने बल क्यों निकाला, आप बोलेंगे बोलेंगे बल क्यों निकाला, तो हमें क्वेश्चन में बल ही निकालने के, बल का ही सूत्र निकालने के लिए बोला है, इसलिए हमने इसको निकाल लिया। बी का मान क्या है हमारे पास, mu naught mu naught upon two pi two I one upon D है, है ना, टू से टू आप कैंसिल भी करा देंगे तो mu naught upon pi D भी बचेगा। तो बी की जगह पर आप इसको फिलअप करा देंगे, रख देंगे, तो यहाँ पर आपका आई टू एल वी, यहाँ पर साइन नब्बे का मान एक होता है, है ना, तो आई टू बचा, एल बचा और बी बचा, साइन नब्बे आपका जीरो एक हो गया, है ना, ये बचा। इसके बाद एफ बराबर mu naught upon two pi two I one upon D, ये तो बी का पूरा मान है, है ना, और आई टू और यल ये आपके पास अलग से जुड़ा है। तो बी का मान हमने यहाँ पर रखा है, ठीक है ना। ये इतना बड़ा कैसे होगा आप बोलें तो यहाँ पर ये जो बी का मान हमने निकाला था पहले वाले के लिए समीकरण एक में, ये पूरा वैल्यू हमने यहाँ पर बी की जगह पर फिलअप कर दिया है, इसलिए ये पूरा बल का सूत्र हमारा निकल के आया और यही आपका फाइनल आंसर है, ठीक है ना। इतना समझ लेना है। तो I hope आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना और इसी प्रकार से चैप्टर वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।